नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम laptop Repairing के लिए कुछ मुख्य उपकरणों के बारे में बात करेंगे। ये उपकरण हमें लैपटॉप के खराब हुए पार्ट्स को ठीक करने में मदद करते हैं। One DC supply. Laptop repairing में डीसी सप्लाई मशीन एक बहुत महत्वपूर्ण उपकरण है जो विभिन्न टेस्ट और ठीक करने के लिए उपयोगी होता है। डीसी सप्लाई मशीन वोल्टेज और प्रवाह को सेट करने देता है, जिससे आप लैपटॉप पार्ट्स को सुरक्षित तरीके से चेक कर सकते हैं और खराब या घातक पार्ट्स को ढूंढ सकते हैं। डीसी सप्लाई की मदद से आप लैपटॉप को पावर देने के लिए सही वोल्टेज और प्रवाह सेट कर सकते हैं और यह जांच सकते हैं कि क्या पावर आने पर लैपटॉप ठीक से चालू हो रहा है या नहीं। एसएमडी मशीन। laptop Repairing में एसएमडी मशीन एक बहुत ही महत्वपूर्ण उपकरण है जो की लैपटॉप में इलेक्ट्रॉनिक पार्ट्स को ठीक करने और चिप्स, सर्किट्स और बोर्ड्स को सोल्डर करने में मदद करता है। एसएमडी मशीन के साथ आप लैपटॉप के motherboard पर खराब या बिगड़ी हुई पार्ट्स को ठीक कर सकते हैं। यह बोर्ड्स पर सर्किट्स और पार्ट्स को सोल्डर करने में मदद करता है, जिससे बोर्ड्स को पुनर्स्थापित किया जा सकता है। DC supply pin set. DC supply pin set का प्रमुख उपयोग लैपटॉप की बैटरी को चार्ज करने के लिए किया जाता है। जब आप लैपटॉप को चार्ज करते हैं तो डीसी सप्लाई पिन सेट का उपयोग बैटरी को पूरी तरह से चार्ज करने के लिए किया जाता है। अगर लैपटॉप का पावर बटन काम नहीं कर रहा हो तो डीसी सप्लाई पिन सेट का उपयोग लैपटॉप को सीधे डीसी स्ट्रीम से पावर देने के लिए किया जा सकता है। यह आपको पावर बटन के काम न करने की स्थिति में लैपटॉप को चालने की अनुमति देता है। अगर लैपटॉप में पावर सप्लाई से संबंधित किसी आंतरिक सर्किट में समस्या हो तो डीसी सप्लाई पिन सेट का उपयोग उस सर्किट की परीक्षण के लिए किया जा सकता है। सोल्डरिंग आयरन। laptop Repairing में सोल्डरिंग आयरन एक अत्यंत महत्वपूर्ण और उपयोगी उपकरण है जिसका उपयोग इलेक्ट्रॉनिक पार्ट्स को ठीक करने के लिए किया जाता है। सोल्डरिंग आयरन इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स को सोल्डर के साथ जोड़ने में मदद करता है, जो कि सर्किट्स और पार्ट्स को सही तरीके से काम करने में मदद करता है। सोल्डरिंग आयरन का प्रमुख उपयोग टूटे हुए या खराब हुए इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स की मरम्मत और पुनर्स्थापना के लिए किया जाता है। इसके द्वारा resistor, capacitors, diodes, transistors, chips आदि के खराब पिन या जैक जोड़कर उन्हें सही तरीके से कनेक्ट किया जाता है। लैपटॉप के डेटा केबल और जैक में खराबियां हो सकती हैं, जिनके कारण डेटा ट्रांसमिशन में समस्याएं हो सकती हैं। सोल्डरिंग आयरन का उपयोग इन केबल्स और जैक की मरम्मत के लिए किया जाता है ताकि उन्हें ठीक से जोड़ा जा सके और सही डेटा पास किया जा सके। BIOS programmer. BIOS programmer laptop repairing में एक विशेष उपकरण है जो बायोस चिप को प्रोग्राम करने और अपडेट करने के लिए उपयोगी होता है। यह उपकरण विभिन्न बायोस के चिप को समर्थन करता है और उन्हें सेटिंग्स या अपडेट करने में मदद करता है। बायोस प्रोग्रामर के माध्यम से आप लैपटॉप के बायोस चिप को अपडेट कर सकते हैं। यह बायोस को नवीनतम संस्करण से अपडेट करने में मदद करता है, जिससे लैपटॉप को नए सुविधाओं और सुरक्षा अपडेट्स से लाभ मिलता है। कभी-कभी motherboard पर मौजूद बायोस चिप खराब हो जाती है, जिसके कारण लैपटॉप बूट नहीं हो पाता है।
बायोस प्रोग्रामर मशीन का उपयोग इस प्रकार के डेड बायोस चिप की मरम्मत के लिए किया जा सकता है, ताकि सही चिप को फ्लैश करके उसे फिर से काम करने में मदद मिल सके। यह सुनिश्चित करना महत्वपूर्ण है कि बायोस प्रोग्रामर मशीन का उपयोग स्वयं विशेषज्ञ या पेशेवर तकनीशियन द्वारा किया जाए। SIO programmer. SIO programmer serial input output programmer laptop repairing और इलेक्ट्रॉनिक्स में एक विशेष उपकरण है जो इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों में serial input output SIO chips को प्रोग्राम करने और डेटा पढ़ने के लिए उपयोगी होता है। ये चिप्स आमतौर पर लैपटॉप और अन्य इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में बायोस फर्मवेयर और अन्य महत्वपूर्ण डेटा स्टोर करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। लैपटॉप में एसआईओ चिप कभी-कभी खराब हो सकती है, जिसके कारण यूएसबी पोर्ट्स, एचडीएमआई पोर्ट्स और अन्य इनपुट आउटपुट इंटरफेस काम नहीं कर सकते हैं। एसआईओ प्रोग्रामर मशीन का उपयोग खराब चिप को नए चिप से पुनर्स्थापित करने के लिए किया जा सकता है। DSO digital storage oscilloscope. DSO laptop repairing में एक विशेष उपकरण है जो इलेक्ट्रॉनिक और इलेक्ट्रिकल सर्किट्स की विभिन्न संकेतों, वोल्टेज स्तर और अन्य विशेषताओं को मापने और विश्लेषण करने में मदद करता है। डीएसओ एक इलेक्ट्रॉनिक मापन उपकरण होता है जो वेव फॉर्म को ग्राफिक रूप में प्रदर्शित करता है, जिससे तकनीशियन विभिन्न समस्याओं का पता लगा सकते हैं। डीएसओ का उपयोग लैपटॉप के different input output ports, USB ports और अन्य इंटरफेस की स्थिति और सिग्नल की मापन करने के लिए किया जा सकता है। डीएसओ का उपयोग केवल तकनीकी ज्ञान और अनुभव रखने वाले व्यक्तियों द्वारा किया जाना चाहिए, क्योंकि सिग्नल के सही रूप से मापन करने के लिए योग्यता की आवश्यकता होती है। यदि आपको यह काम नहीं आता है तो बेहतर हो सकता है कि आप किसी पेशेवर तकनीशियन से सहायता लें। माइक्रोस्कोप। laptop Repairing में माइक्रोस्कोप एक अत्यंत महत्वपूर्ण उपकरण है जो छोटे इलेक्ट्रॉनिक पार्ट्स के विश्लेषण और मरम्मत के लिए उपयोगी होता है। माइक्रोस्कोप तकनीशियन को छोटे और संयुक्त सर्किट्स में होने वाली खराबियों को जांचने और ठीक करने में मदद करता है। इसका उपयोग लैपटॉप की छोटे कंपोनेंट्स जैसे कि रजिस्टर्स, डायोड्स और कैपेसिटर्स की जांच के लिए किया जा सकता है, जिससे तकनीशियन उनमें किसी भी प्रकार की खराबियां देख सकते हैं। इसका उपयोग लैपटॉप के motherboard और सर्किट की मरम्मत के लिए किया जा सकता है। यह मदद करता है कि तकनीशियन छोटी से छोटी खराबियों को भी पहचान सकें और ठीक कर सकें। मल्टीमीटर। मल्टीमीटर laptop Repairing में एक अत्यंत महत्वपूर्ण और उपयोगी उपकरण है जो विभिन्न प्रकार के मापनों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। मल्टीमीटर के माध्यम से तकनीशियन विभिन्न विद्युतीय और इलेक्ट्रॉनिक पैरामीटरों को माप सकते हैं और लैपटॉप में होने वाली खराबियों को पहचान सकते हैं। मल्टीमीटर का उपयोग आपके लैपटॉप के पावर सप्लाई, चार्जर की जांच करने में किया जा सकता है। अगर चार्जर सही तरीके से काम नहीं कर रहा है या फिर किसी बटन के साथ जुड़े संबंधित समस्याएं हो रही हैं, तो मल्टीमीटर की मदद से आप वोल्टेज और करंट की जांच कर सकते हैं।
लैपटॉप में छोटी छोटी कंपोनेंट्स होते हैं जैसे कि रजिस्टर, कैपेसिटर, डायोड्स आदि। मल्टीमीटर की मदद से आप इन कंपोनेंट्स के पैरामीटर्स की जांच कर सकते हैं। स्क्रू ड्राइवर सेट, ये टूल सेट आपको लैपटॉप के विभिन्न पार्ट्स के स्क्रूज को खोलने और बंद करने में मदद करेगा। Screw driver set laptop repairing में एक महत्वपूर्ण टूल होता है जिसका उपयोग आपके लैपटॉप को खोलने में किया जा सकता है ताकि आप उसके अंदर की भीतरी संरचना को पहचान सकें और जरूरी मरम्मत कर सकें। यहां तक कि आप खराब हुए हिंजों को भी बदल सकते हैं। जब आपको लैपटॉप के भीतरी हिस्से तक पहुंचकर कोई समस्या सुलझानी होती है तो आपको उसे खोलने की आवश्यकता हो सकती है। स्क्रू ड्राइवर सेट का उपयोग लैपटॉप की खोले जाने वाली बोल्ट्स को खोलने और बंद करने में किया जाता है।